Hello everyone, welcome to this amazing episode. So आज मैं आपको बताने वाला हूँ, जो आप यहाँ पर जितने भी स्टॉक्स देखते हैं उनमें कुछ indicators होते हैं जो उस पर्टिकुलर टाइम पे वो हाइड रहता है। मैं भी आपको दिखाई देता हूँ। आप देखोगे इसमें कुछ indicators हैं, फोर indicators जो अभी फिलहाल हाइड है। इसमें हाइड क्यों है? Because of distractions. आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि इनमें जो indicators होते हैं वो कौन से indicators लगे हैं एंड मैं कैसे किस तरीके से यूज़ करता हूँ। साथ में हम यूज़ केस भी देखेंगे, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। एंड अभी मत लाइक करना, अगर आपको अच्छा लगे प्लीज़ आप लाइक बटन दबा देना। ये सब सारे जो ट्रेड्स हैं वो सब के सब मैंने कन्फ्लुएंस लिया है इन्हीं indicators से। बाय the way, अगर अभी तक आप टेलीग्राम पर नहीं हो, ऑफिशियल टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। ऑलराइट, इससे पहले कि हम स्टार्ट करें मैं आपको कुछ चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। Indicators should not be used in isolation. Combine them with price action and data analysis. Indicators are best used to provide confluence, helping to confirm trends and signals rather than rely. इसको आइसोलेशन में यूज नहीं करना है, ठीक है, कि आप सिर्फ इंडिकेटर बेस पे ही अपने ट्रेड डिसीजंस बना रहे हो। इसको कंबाइन करना है price action and data analysis के साथ। आप ये चार्ट देखते होंगे, ये मेरे लेआउट, वैसे मैं और भी लेआउट्स यूज करता हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि वो कौन-कौन से indicators हैं। देखो ये चार indicators हैं और एक indicators है, जब आप इस पर डबल टैप ऐसे करोगे तो नीचे आपको दिख जाएगा। ये ऐसे indicators हैं जो काफ़ी पॉपुलर हैं और आप सबको आ, पता ही होगा, आप यूज़ केस भी जानते होंगे। अंदर मैं अपने तरीके से कैसे यूज़ करता हूँ वो मैं बताने वाला हूँ। तो अगर आपको ऐसा पता चल गया कि कौन-कौन से indicators मैं यूज़ कर रहा हूँ तो आप वीडियो को स्किप मत कर देना, आप छोड़ के मत चले जाना। अभी आप आगे देखो कि इसको मैं कैसे यूज़ करता हूँ। सबसे पहले वॉल्यूम की बात करते हैं। ऑलरेडी मैंने इस पे एक प्रॉपर वीडियो बनाई है आप लोगों के लिए। प्लेलिस्ट के अंदर ना आपको यहाँ पर एक, एक प्लेलिस्ट दिखेगा स्विंग ट्रेडिंग। इसमें अभी नाइनटीन वीडियोस अपलोडेड हैं। वॉल्यूम बेस्ड ट्रेडिंग, इस पर जब आप क्लिक करोगे, इधर मैंने अच्छे से सारा एक्सप्लेन करा है, आपको यहाँ पर आ, देखने को मिल जाएगा कि वॉल्यूम कैसे काम करता है एंड वॉल्यूम को मैं कैसे यूज़ करता हूँ एंड वॉल्यूम के क्या पैरामीटर्स होते हैं। आप ये वाली वीडियो देख लेना, because इसमें क्या है ना कि आपको अच्छे से सब कुछ पता चलेगा मैं वॉल्यूम को कैसे यूज करता हूँ। तो ये इसका मैं लिंक दे दूंगा आपको। वॉल्यूम को लेकर आपके सारे कंफ्यूजन चले जाएंगे क्योंकि इधर मैंने पूरे अच्छे से डिस्क्राइब कर रखा है। सेकंड, ईएमए की बात करते हैं। आप ईएमए ही क्यों यूज करते हो, एसएमए क्यों यूज नहीं करता? वो थोड़ा फास्ट मूविंग होता है। एसएमए और ईएमए में कुछ ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है, तो मैं ईएमए यूज़ करता हूँ, आप लोगों को भी ईएमए यूज़ करना चाहिए। ये जो दिख रहा है आपको ईएमए, ये वाले ईएमए प्लॉट करना है। सेटिंग में जब आप आओगे इधर तो आपको ये फर्स्ट 20, 50, 100 एंड 200, तो इसमें मैंने अपने तरीके से कलर वगैरह कर रखा है, आप अपने तरीके से कर लेना। आप ये 50 ईएमए की लाइन है एंड ये 200 ईएमए की। मेरे को ये देखना है प्राइस जो है ना वो 50 ईएमए के एबव होना चाहिए।
अगर वहाँ पर सपोर्ट ले रहा है उधर भी हम ट्रेड कर सकते हैं 50 ईएमए से। 50 ईएमए मीन्स जो 50 दिनों का एवरेज प्राइस है उसके ऊपर ट्रेड करे। ये जो लाइन है ये 200 की लाइन है, तो ये लॉन्ग टर्म ट्रेंड बताता है, 50 ईएमए मिड टर्म ट्रेंड बताता है। ईएमए को ऐसा यूज करना है। उसके बाद मैं पिवेट्स यूज करता हूँ, pivot point standard types of pivot मैं basically standard and Fibonacci use करता हूँ। मैं जनरली यही यूज करता हूँ फॉर my trading, तो मैं भी आपको वही बताऊंगा। पिवेट एक्सप्लेनेशन के अंदर ना आपको यहाँ पर दिख जाएगा। पिवेट पॉइंट जो होते हैं ना वो एक बेस प्राइस होता है, अगर उसके ऊपर प्राइस है तो आप ऐसा समझो कि उस प्राइस के अंदर एक स्ट्रेंथ है। R one resistance, R two resistance, R three resistance, इस तरीके के रेजिस्टेंस होते हैं। आपको ये फिबोनाची के अंदर देखने को मिलेगा। एंड इसी तरीके से S one support, S two support, S three support ये देखने को मिलेगा। ऐसा कुछ लाइन आपको देखने को मिलेगा। होता क्या है जनरली जब प्राइस पिवट से स्टार्ट करता है तो अपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करता है। अब ये कैसे करता है, हर एक टाइम फ्रेम का अलग-अलग सीन होता है, तो आपको ये जानने पड़ेंगे, क्योंकि आपको ये भी देखना पड़ेगा सारे स्टॉक्स इसको फॉलो नहीं करते, कौन से स्टॉक्स फॉलो कर रहे हैं प्लस कौन से टाइम फ्रेम पे कर रहे हैं, वो भी आपको जानने पड़ेंगे। बट इसको मैं यूज़ इसलिए करता हूँ सो that मेरे को एक आइडिया रहता है कि पिवट पॉइंट से अभी प्राइस निकला है तो इसके अंदर स्ट्रेंथ है अपर साइड के, वो जा सकता है। तो सिंपली आपको इससे एक आइडिया लगता है जो मैं यूज़ करता हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर देखोगे ये जो पी वाली लाइन है इसको मैंने ब्लैक कर रखा है यहाँ पर, सो that कि मेरे को एक आइडिया है कि पिवट से प्राइस निकला है, ये एक बेस प्राइस है, इसके ऊपर प्राइस है। अब देखो ये स्टॉक मैंने शेयर करा था, अब मैं इसमें बहुत सारे पैरामीटर्स देखा हुआ था, ऐसा नहीं है कि मैंने इस इसका एक कॉन्फ्लुएंस लिया था। देखो प्राइस पिवट के ऊपर है, that means कि इसके अंदर स्ट्रेंथ है अभी, अभी जस्ट ये स्टार्ट हो रहा है अभी। अब और भी कुछ स्टॉक्स थे तो आपको पिवट के ऊपर मिलेगा। देखो यहाँ पे ऐसा स्टॉक दिखा रहा हूँ जो ऑलरेडी मैंने आपके साथ यूट्यूब पर शेयर किया था। अब किसी भी स्टॉक को जाकर देखोगे एग्जैक्टली देखो इसमें क्या करा है इसने, यहाँ से प्राइस निकला, पिवट पे आके इसने सपोर्ट लिया और यहाँ से देखो बूम, एक अच्छा खासा बाउंस बैक दिया। पिवट के ऊपर प्राइस है तभी मैं जनरली बाय करता हूँ, इसके नीचे अगर सपोर्ट वगैरह पे है तो मैं बाय ही नहीं करता। इस तरीके से आपको काम करना है। Make sense. Fourth, Bollinger bands, किस तरीके से मेरे सेटिंग्स हैं वो आप देख लो। यहाँ पर कुछ भी नहीं है, जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है ना बस उसी को मैं यूज़ करता हूँ। अपने तरीके से आप कलर वगैरह सेट कर सकते हो इधर, जो मैंने कर रखा है। थोड़ा सा देखते हैं बॉलिंजर बैंड्स कैसे मैं काम करता हूँ इसको। नैरो बॉलिंजर बैंड्स यूज़ करता हूँ। कभी भी हाई वोलेटिलिटी जब होता है ना, वाइडर बॉलिंजर बैंड्स पहले बनता है, उसके बाद वो एक नैरो बॉलिंजर बैंड्स बनता है। मैं जनरली क्या कैसे काम करता हूँ, पहले वाइडर बॉलिंजर बैंड्स बनने देता हूँ उसको आराम से जब बनता है, उसके बाद जब प्राइस कंसोलिडेट करता है इधर नैरो बॉलिंजर बैंड्स बनता है, then I look for this मेरे को यहाँ पर एंट्री करनी है, ये जो ब्रेकआउट है ना, यहाँ पर मैं एंटर करूँगा और इस मूव को मैं कैप्चर करना चाहूँगा। High volatility with large candles leads to wider Bollinger bands. अब ऐसे ही मैं यूज़ करता हूँ इसको। अब बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीके से यूज़ करते हैं। कैसे, अब सपोज देखो, अब कोई भी प्राइस है, डेली कैंडल आप यूज़ करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा जब प्राइस ये जो लोअर बैंड्स हैं इसके नीचे जब आता है ना, ये भी एक स्ट्रेटजी है मार्केट में कि लोअर बैंड्स के पास आप खरीद कर अपर बैंड्स के लिए आप सेल कर सकते हो। आप लोअर से आप हायर तक का काम कर सकते हो। मैं जनरली यूज़ करता हूँ नैरो बॉलिंजर बैंड्स। अभी और देख लेते हैं एग्जाम्पल्स, मैं आपको दिखाता हूँ लाइव। सपोज स्किपर की बात करते हैं, ये सिक्स अक्टूबर को जो मैंने रिसेंटली शेयर करा था ना आपके साथ, ऑल्दो ये डेली टाइम फ्रेम है, इसको मैंने आर्ली पे देखा था एक्सपेंशन, यहाँ पर नैरो दिख रहा है। अब जब ये फटेगा कभी भी लाइक this, देखो इसको आपको यूज करना है ब्रेकआउट पे, कन्फ्लुएंस एरिया पे यूज करना है। फिफ्थ एंड लास्ट rsi, मैं यहाँ से ऑन करता हूँ, आपको दिख जाएगा। ये मेरे सेटिंग्स में आपको दिखाता हूँ, मेरे को नॉइजेज नहीं चाहिए, मैं सिर्फ और सिर्फ rsi यूज़ करता हूँ। यहाँ पे आपको ये सेटिंग्स आप देख सकते हो, मेरे सेटिंग्स, ये सब सारे सेटिंग्स आप देख सकते हो। तो इस तरीके का मेरा सेटिंग है। मैं इसको डाइवर्जन के लिए यूज़ करता हूँ। How to use diversion, price perform कर रहा है, एक हायर हाई बन रहा है, बट ये rsi परफॉर्म नहीं कर रहा है। rsi आपको देख रहा है एक डाउनवर्ड्स, तो ऐसे में एक बेरिश डाइवर्जन है। मेरे को जा-, जानना होता है बुलिश डाइवर्जन। अगर प्राइस गिर भी रहा है बट rsi के अंदर rsi परफॉर्म कर रहा है, इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हो, that means कि इसके अंदर स्ट्रेंथ है, इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर स्ट्रेंथ है। और यहाँ पर जितने भी स्टॉक्स हैं, जो भी मैंने आपको पैरामीटर्स बताए, आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। आप अच्छे से जाकर डेट वाइज, क्योंकि मेरे यूट्यूब पर तो सब पड़े हैं ना, आप इसको एनालिसिस जब आप करोगे यहाँ से आपको काफ़ी कुछ आइडिया मिलेगा। प्लेलिस्ट एंड बाकी चीज़ों का लिंक मैं नीचे, अ, डाल दूंगा, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। Thanks for watching, have a nice day.